Model activity task कक्षा सिक्स, क्लास सिक्स का आज हम लोग इतिहास पर्यावरण और इतिहास का समाधान करेंगे। देखिए, दिया गया है कि अब तक सबसे आदिम आदिम के निशानी है। तो देखिए, पूर्वी अफ्रीका अफ्रीका में, पूर्वी अफ्रीका में तो अब पूर्वी अफ्रीका मेहरगढ़ की खोज की जैन फ्रेंकोइस ने। उसका देखिए है हड़प्पा सभ्यता सभ्यता डैश है तो पूर्वी ऐतिहासिक, पूर्व ऐतिहासिक कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है, तो कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाइएगा। देखिए एक है पोर्ट सिटी, पोर्ट सिटी जो बोलते हैं इसको लोथर को पोर्ट सिटी बोलते हैं, लोथर को पोर्ट सिटी, ये लोथर में लगा दीजिएगा। महान स्रोत, महान स्रोत जो है ये कहीं ना कहीं मोहनजोदड़ो स्नान स्नान घर है, ये समझे, बड़ा लंबा सा स्नान घर है और ये लास्ट बच गया। उसका देखिए विषम शब्द का पता लगाइए और उसे रेखांकित कीजिए। इसमें महाकाव्य होगा, दूसरा में देखिए ब्रह्मचर्य होगा क्योंकि ये गृहस्थ ये सब है ब्रह्म ब्रह्मचर्य, और इसमें रिथन होगा। उसका देखिए सही या गलत लिखें, सही और गलत लिखना है तो आप लोग सही और गलत लिखिएगा। सही और सही और गलत देखिए पहला नंबर है कि आसमाका दक्षिण भारत का एकमात्र महाजन पद पद है, तो ये देखिए सही है तो इसमें सही लगा दीजिएगा। दूसरा, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद की की उम्र में बौद्ध धर्म का ग्रहण किया गया था, ये नहीं किया गया था। और विन विनायक पिटक गौतम बुद्ध के मुख्य सिद्धांत की चर्चा की गई, विनायक पिटक नहीं है, त्रिपिटक पीटक है, ये रॉन्ग हो जाएगा। मेहरगढ़ में उगाए जाने वाले कुछ फसलों के नाम लिखे, तो कुछ फसलों का नाम लिखना है तो आप लोग लिख दीजिएगा, मैंने जैसे लिखा है। देखिए मेहरगढ़ में उगाई जाने वाली फसलों में गेहूं और ज्वार है। उसके बाद देखिए दो नंबर, दो नंबर में एक का दो बी बी है कि उप उप महाद्वीप के कुछ क्षेत्रों के नाम बताइए जहां हमें गुफा के निशानी का मिल, मिलते हैं। देखिए मध्य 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 प्रदेश मध्य प्रदेश प्रदेश भारत में भीमबेटका में एक प्राचीन पाषाण युग की गुफा पेंटिंग मिलता है। अर्जेंटीना में गुफा गुफा की गुफाएं भी गुफाओं की बस्तियां पाई गई है। उसके बाद देखिए सी नंबर है कि अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे हैं, तो अर्थशास्त्र पर अर्थशास्त्र पर आपको टिप्पणी टिप्पणी लिखना है, नहीं सॉरी ये दिया हुआ है वेदों वेदों को श्रुति क्यों कहा जाता है, वेदों को श्रुति क्यों कहा जाता है, तो देखिए यहाँ पे वैदिक साहित्य को मूल रूप से सुनकर कंठस्थ किया जाता था, तो तो वेद का दूसरा नाम श्रुति है। उसके बाद देखिए जनपद क्या है, जनपद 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 वह स्थान था जहां आम लोग रहते थे। उसके बाद देखिए मेगालिथ क्या है। मेगालिथ मेगालिथ एक प्रकार का प्राचीन पत्थर है जिसका उपयोग व्यक्तिगत रूप से या कई संयोजन में किया आ, किसी भी वस्तुकला वस्तुकला या मीनार के निर्माण के लिए किया। एक मेगालिथ एक विशेष प्राचीन पत्थर की संरचना है। उसके बाद देखिए मेगालिथ के बाद है कि जातक जातक कथा की मुख्य सामग्री क्या क्या है। जातक कथा का मुख्य सामग्री क्या है। देखिए जातक कथा की मुख्य सामग्री क्या है। जातक या अतीत के बौद्धिक का मुख्य पात्र वर्तमान वर्तमान गौतम बुद्ध हैं। पिछले जीवन और वर्तमान वर्तमान जीवन के बीच संबंध स्थापित स्थापित होता है, जिसे संतुलन या समाधि समाधान कहा जाता है। इसमें ईमानदारी, दयालु और आदर्शवाद बनने का सीखता है। उसके बाद देखिए सी नंबर में है कि अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। तो देखिए प्राचीन भारत के शासन पर कई पुस्तकें लिखी गई है। ऐसे ही एक किताब है कौटिल्य का अर्थशास्त्र। इसमें राजनीतिक और राज्य प्रशासन, वित्तीय वित्तीय स्थिति और प्रणाली, सामाजिक और धर्म के सैद्धांतिक पहलुओं के विषय में बताया गया। उसके बाद देखिए डी नंबर है कि मौर्य शासकों ने जासूसी की नियुक्ति क्यों की थी। मौर्य शासकों ने मौर्य मौर्य साम्राज्य साम्राज्य विभिन्न कारणों कारणों से जासूसी की भर्ती करता था। उदाहरण के लिए मौर्य सम्राट में गुप्तचरों का इस्तेमाल खोज, अज्ञात विदेशियों और राजकुमारों पर नजर रखने के लिए किया जाता था। हर्षचरित्र पर टिप्पणी लिखें। तो हर्षचरित्र वास्तव में एक स्तुति काव्य है। बनावट बनावट ने हस्त बाण बाणभट्ट ने हर्ष हर्षवर्धन के बारे में एक हास्य कविता लिखी है। दूसरे शब्दों में इस कविता में केवल घोड़ों की प्रशंसा की गई है। हर्ष हर्षवर्धन की समाप्ति हर्षवर्धन की बहन राज्यश्री की वापसी की कहानी के साथ होती है। यह वास्तव में हर्षवर्धन की आंशिक जीवनी है। उसके बाद देखिए है कि क्या आपको लगता है कि मानव इतिहास के क्रम में आग उपयोग एक महत्वपूर्ण परिवर्तन है? उत्तर, अपने उत्तर का कारण बता दीजिए। देखिए आग के प्रयोग से लोगों लोगों के दैनिक जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आया। आदिम लोग समय समय पर आग का अलग अलग तरीके से जल जलाते हुए देखे देखते थे। कभी जंगल की आग से, कभी बिजली से, तो कभी औजार बनाते समय आग का प्रयोग करते थे। आग का प्रयोग सीख लेने के बाद रात में प्रकाश के लिए आग का प्रयोग करता था, तो वहीं हिंसक पशुओं से बचने के लिए आग का प्रयोग करता था। आग का प्रयोग सीखने के बाद आदिम लोगों का पका भोजन का सेवन करते थे। इस प्रकार आदिम मानव शरीर के शक्ति में बुद्धि और वृद्धि और बुद्धि का विकास हुआ। देखिए उसके बाद है कि वैदिक काल में व्यापार और वाणिज्य कैसा था। वैदिक प्राचीन भारत में कृषि भारत के अधिकांश लोगों की मुख्य आजीविका थी। उस समय आर्य सभ्यता ग्राम आधारित थी और कृषि आर्य अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार था। वैदिक युग में पशु पशुपालन आर्य की मुख्य आजीविका थी। उस समय आर्य सभ्यता ग्राम आधारित थी और कृषि आर्य अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार थी। पशुपालन आर्य की मुख्य आजीविका थी और पशु धन का मापक था, मतलब पशु के द्वारा ही पता चलता था कौन धनी है कौन अमीर है। उसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन है, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में नए धार्मिक आंदोलन क्यों बने? तो इसके बारे में लिखना है। देखिए छठी शताब्दी ईसा पूर्व में धर्म के नाम पर धूमधाम और समारोह में वृद्धि हुई। ब्रह्म की रूढ़ी रूढ़िवादिता के बजाय एक नए सरल धर्म की खोज शुरू हुई। कई धर्मों ने उस मांग को पूरा करने में मदद की। जैन धर्म और बौद्ध धर्म दो प्रमुख प्रमुख थे, पर, दो प्रमुख धर्म थे। इस विरोध धर्म आंदोलन आंदोलन की शुरुआत शुरुआत के पीछे सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक कारण थे। इतना ही लिखना पर्याप्त है। इस प्रकार हम लोग का सिक्स का इतिहास समाधान हो गया।